नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं सिंगल कलर का एक डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे आप जेंट्स स्वेटर में डालें, लेडीज़ कार्डिगन में, जैकेट में, coti में, बच्चों के किसी प्रोजेक्ट में डालें, गर्ल्स कार्डिगन में डालें, बेबी कार्डिगन में डालें, ये सब में अच्छा लगेगा और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। वीडियो और डिज़ाइन अच्छी लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने 16 फंदे डाल लिए हैं। तो बॉर्डर बनाने के बाद ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से, तो पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप इस लाइन में फंदे बढ़ा सकते हैं। पहली लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे। अब आ जाते हैं हम रॉन्ग साइड में और रॉन्ग साइड से हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। पहली लाइन में हमने सभी फंदों को सीधा बुना और दूसरी लाइन में हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तो हमने दो लाइन कंप्लीट कर लिए। तीसरा लाइन हमारा मेन लाइन है, आप इसमें ध्यान दीजिएगा। पहले फंदे को हम स्लिप कर लेंगे। अब ऊन को हम अपनी तरफ करेंगे और दो फंदों को एक साथ लेंगे, एक और दो, दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुन लेंगे। अभी हमें इन फंदों को गिराना नहीं है, उनको हम दूसरी तरफ करेंगे और इन्हीं दोनों फंदों में बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे। तो हमने दो से दो फंदे बनाए, यानी एक भी फंदा हमारा न घटा न बढ़ा। अब इसे हम गिरा लेंगे। अब फिर उनको हम अपनी तरफ करेंगे, दो फंदों को लेंगे, एक और दो, दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बनाएंगे। अब ऊन को दूसरी ओर करेंगे, हमें इन फंदों को गिराना नहीं है और इन्हीं दोनों फंदों में बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे।
तो हमने दो फंदों में एक बार दोनों को साथ लेते हुए एक बार उल्टा बनाया और फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार सीधा बनाया। दो से हमने दो फंदे बना लिए। अब इन्हें हम गिरा देंगे, फिर उनको अपनी ओर करेंगे। दो फंदों को एक साथ लेंगे, दोनों को एक साथ लेते हुए एक बार उल्टा बुनेंगे, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार बैक लूप से सीधा उन अपनी ओर, दो फंदों को एक साथ लिया, एक बार उल्टा बुना, उन दूसरी ओर इन्हीं दोनों फंदों में बैक लूप से एक सीधा फंदा, उन अपनी ओर एक दो, दो फंदों को लिया, दोनों को एक साथ लेते हुए एक बार उल्टा बुना। ऐसे इन दोनों फंदों को हमें गिराना नहीं है। फिर इन्हीं दोनों फंदों में बैक लूप से एक बार और एक सीधा फंदा बना लेंगे। दो से दो फंदे, उन अपनी ओर दो फंदों को एक साथ लिया, एक बार उल्टा बुना, फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार पीछे की तरफ से सीधा। लास्ट फंदा एज स्टिच है जिसे हम सीधा बुनेंगे। तो इस तरह हमने अपना तीसरा लाइन कंप्लीट कर लिया। अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में और हम सभी फंदों को सीधा बुन लेंगे, सॉरी सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तो चौथी लाइन में हमारे सभी फंदे उल्टे। रॉन्ग साइड से हम हर लाइन में सभी फंदों को उल्टा ही बुनेंगे। डिज़ाइन हमारा बस तीसरी लाइन में ही बनेगा। चार लाइन का ये डिज़ाइन है और इन्हीं चारों लाइनों को हमें बार-बार दोहराना है। तो चौथी लाइन में हमने सभी फंदों को उल्टा बुन लिया। अब इन्हीं चार लाइनों को हम वापस दोहराएंगे। एक बार फिर से देख लीजिए। पहली लाइन में सभी फंदे सीधे, रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे, दूसरी लाइन में सभी फंदे उल्टे बुन लेंगे। तीसरी लाइन में हमारा डिज़ाइन बनेगा। पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे, उन अपनी ओर दो फंदों को एक साथ लेंगे, एक साथ लेते हुए उल्टा बुनेंगे, उन दूसरी ओर, फिर इन्हीं दोनों फंदों में बैक लूप से सीधा। दो से दो फंदे बनाने हैं, एक बार उल्टा बुन के फिर इन्हीं दोनों फंदों में पीछे की तरफ से सीधा बुन के। ना हमें एक भी फंदे बढ़ाने हैं, ना ही एक भी फंदा घटाना है। एक बार दो फंदों में एक बार उल्टा और फिर इन्हीं दोनों फंदों में एक बार सीधा।
उल्टा, फिर इन्हीं दोनों फंदों में बैक लूप से सीधा, उल्टा, फिर इन्हीं दोनों फंदों में बैक लूप से सीधा। डिज़ाइन बहुत ही आसान है और बेहद खूबसूरत, और इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं। और रॉन्ग साइड से सभी फंदे उल्टे। तो इन्हीं चारों लाइनों को दोहराने से देखिए ये खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। चार लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है, दो फंदों का और चार लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है। तो आशा है आपको पसंद आया होगा। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.